कभी ब्रह्मा जी को देखा है बोलिए किसने देखा है बिश्णु जी को देखा है महेश को देखा है ना तुमने ब्रह्मा जी देखे ना बिश्णु जी देखे ना महेश जी देखे लेकिन मैंने देखे मेरे ब्रम्भा भी देखे हैं बिश्णों भी देखे हैं और महेस भी देखे हैं मुझे नहीं मालू मेरे भाई कि ब्रम्भा इस जगत को पैदा करते हैं या नहीं करते हैं लेकिन इतना तुम मालू है कि मुझे मिरी माने पैदा किया है मेरे लिए माही ब्रहमा हुआ करती है मुझे नहीं मालूं कि बिश्नु हमारा पालन करते है या नहीं करते है लेकिन इतना तो तुम सब भी चानते हो कि मा ने तुम्हारा पालन जरूर किया है तुम्हें बाल पूस करके बड़ा किया है इसलिए माही ब्रम्मा है, माही बिश्णु है और मुझे नहीं मालू कि बुराईयों का अंतश्य वो महादेव करते है या नहीं करते है लेकिन हर बच्चे की जीवन से बुराईयों को मिताने बाले कोई है तो उसकी मां हुआ करती है ध्यान रखिये, माही ब्रम्मा है, माही बिश्णु है और माही महेश हुआ करती मां से बड़ा दुनिया में कोई नहीं हुआ करता है इसलिए मैं आप से कह रहा हूँ इस सुबह उठकर के ब्रम्मा के मंदिर जाओ विश्णू के मंदिर जाओ, महेश के मंदिर जाओ, किसी तीठन करके मंदिर जाओ, अरे जाओ या ना जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन ध्यान रखना, अरे भगवान के मंदिर में प्रवेश करने से पहले, तुमने मा के तन के मंदिर में प्रवेश किया था, के चरंशो आसिदवाद लीजिए उनका ध्यान रखना माबाप की दुआएं किसी संत के आसिदवाद से कम नहीं हुआ करती हैं ध्यान रखिए माबाप की दुआँ दिश्च को देखो वो सजा देता है और दोस्त बन करके दगा देता है जिसको देखो वो सजा देता है दोस्त बन करके दगा देता है एक मा का दिल है इस दुनिया में बरना मुप्त में यहां कौन दुआ देता है बरना मुप्त में यहां कौन दुआ फिरी में दुआएं देने वाली कोई है तो एक मा दुआ मा निगर मा से बड़ा दुनिया में कोई लिया मा शब्द वो शब्द है कि जवान उपर आ जाए तो जवान नीठी हो जाए आकती है एक अक्षर कई मा शब्द इसे एक अक्षर ना समझे मैं तो कहता हूँ कि बिध्याले क्या मा बिध्याले क्या मा तो दुनिया की सबसे बड़ी विश्व बिध्याले हुआ करती है मा से बड़ा बिध्याले दुनिया में कोई दूसरा नहीं हुआ करता है